इस समाचार के प्रयायोजक हैं आरके मेडिसिन हर्देप चौधरी किराना दुकान के बगल में न्यू मार्केट सरया गाणि मुजफर पूर बिहार बिधान सभाज चुनाओ की हनक अब पटना की सरकों पर भी दिखने लगा है बिहार बिधान सभाज चुनाओ जब भी आता है आपने देखा होगा कि राजधानी पटना की सरकों पर पोश्टर वार शुरू हो जाता है आज एक फिर पोश्टर वार की शुरुवात हुई है जिसमें पती पतनी के सरकार की बात कही जा रही है उस पोश्टर में चर्चा हो रही है पती पतनी के सरकार की जी हां हम बात कर रहे हैं हाई कोट के पास हरताली चौक के पास इन सारे जगों पर जो पोश्टर लगे हुए हैं आज राजधानी पतना की सरकों पर कई जगह पोश्टर देखने को मिले जिसमें की पूर्व मुख्यमंतरी लालू परशाद यादब, पूर्व मुख्यमंतरी रावरी देवी, शहाबुद्दीन और राजबलब यादब की तस्वीर लगी है और उस पोश्टर की बात अगर करें तो उस पोश्टर में हत्या, लूट, दकैटी सबको पीछे में दर्शाया गया है तो कहीं न कहीं चुनाओ की शुरुवात हो चुकी है और एक बार फिर पोश्टर वार की शुरुवात हो चुकी है ताकि हर चुनाव में होता है, इस बार भी पटना की सरकों पर आप पोश्टर वार साप साप देख सकते हैं। हाई कोट के पास भी पोश्टर लगाए गये हैं, जिसमें की पूरी तरह से दर्शाया गया है कि 15 साल के लालू राज का क्या हाल था। उस पोश्टर वार में 15 साल के लालू राज को कहीं न कहीं पूरी तरह से दिखाया गया है। हाला कि उस पोश्टर में उस पोश्टर को किस ने लगाया, कब लगाया और किस के कहने पर लगाया, ये बाते साफ नहीं हो रही है। लेकिन बिहार सरकार के मंतरी नीरज कुमार के ट्वीटर को देखने पर आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा नीरज कुमार जो की बिहार सरकार के मंत्री हैं उन्होंने अपने ट्वीटर पर लिखा है कि बा मुलाहिजा ओशियार ब्रश्टाचार के सुप्रीमों से ब्रश्टाचार के राज कुमार तेजस्वी यादब करेंगे आज मुलाकाद बेजुबानों का चाराखा होटवार में कैद अपराधियों के महामंडलेश्वर मतलब आप समझ लिजे कि लालू प्रशाद यादब को महामंडलेश्वर की उपाधि दी गई है अपराधियों के महामंडलेश्वर अरब पती बेटे से होंगे रूबरू सहीयोगियों साबधान अपने संपत्ती की सुरक्षा स्वेंग करे बातियों के लिए सुशासन काफी है तो एक बार फिर आप कह सकते हैं कि एक बड़ा वार किया है सरकार ने विपक्षी पाटी पर और कहीं न कहीं पोश्टर वार की शुरुआत राजधानी पटना से शुरू हो चुकी है अब जनता तै करेगी पोश्टर किसके सही है और किसके गलत जनता अब चुनाओ में ही तै कर पाएगी कि कितना सही कितना गलत जनता है ये सब जानती है और चुनाओ में जनता जनारदन ही फैसला करेगी कि अगली सरकार किसकी सरकार हला कि तयारियां सरको पर दिखने लगी बिहार लाइमनाव के लिए मुकेश चोड़सिया की रिपोर्ट